तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूँ Samsung Galaxy के अंदर जो Samsung Gallery प्री इंस्टॉल होती है दोस्तों, उसके अंदर आपको एक हिडन फीचर के बारे में बताने वाला हूँ, या बोल सकते हैं एक फीचर के बारे में बताने वाला हूँ। उसका यूज़ क्या है, बहुत से लोगों को उसका यूज़ पता ही नहीं होता, होता क्या है। जैसा कि मैंने आपको वहाँ पर थंबनेल पे ही बताया, मैं बताने वाला हूँ Samsung की गैलरी के अंदर आपको एक फीचर मिलता है जिसका नाम है Full Screen Scrolling. तो उसको यूज़ कैसे करते हैं और ये आपको मिलेगा कहाँ, तो आज की वीडियो में बताने वाला हूँ दोस्तों। तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे दोस्तों। चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया, मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने Samsung Gallery के अंदर फुल फुल स्क्रीन स्क्रॉलिंग को यूज़ कर पाएंगे। तो दोस्तों उसके लिए आपको करना क्या है, जाना है अपने मोबाइल की गैलरी में। गैलरी में जाने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप जब अपने मोबाइल को आप यहाँ पर ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे तो आप देख रहे होंगे यहाँ पर ऊपर आपको ये सब दिख रहा है। ऊपर आपको टाइम वाली लाइन दिख रही है, टॉप में आपको एक अलग से जो आपको दिखता है कि बैटरी परसेंटेज दिख रहा है, आपको नेटवर्क दिख रहा है, और ऊपर आपको जो भी आपके पास पेंडिंग नोटिफिकेशन है सब कुछ दिख रहा है। तो ये होता है नॉर्मल स्क्रॉलिंग, मतलब जिस पे आपने फुल स्क्रीन स्क्रॉलिंग वाला ऑप्शन कोई ऑन नहीं करके रखा। अब उसको ऑन कैसे करना है, उसके लिए जाना है आपको यहाँ पर, यहाँ जाने के बाद जाना है यहाँ सेटिंग पे। सेटिंग पे जाने के बाद आपको यहाँ पर ये ऑप्शन मिल जाएगा फुल स्क्रीन स्क्रॉलिंग का। अगर आपके पास ये ऑप्शन नहीं मिल रहा है यहाँ पर, तो उसको कैसे इनेबल करेंगे वो आगे मैं बताऊँगा आपको। आपको सिंपली उसको ऑन कर लेना है। ऑन करने के बाद जब यहाँ पर आप आएंगे, अब आप देखेंगे मैं यहाँ पर ऊपर की तरफ टैप कर रहा हूँ, अब ये पूरी स्क्रीन पे हो रहा है, आपको दिख रहा होगा ऊपर कुछ भी नहीं दिख रहा है आपको, अब पूरी स्क्रीन पे स्क्रॉलिंग हो रही है। तो ये होता है फुल स्क्रीन स्क्रॉलिंग वाला ऑप्शन। इसका मतलब ये होता है कि आपको पूरी स्क्रीन में स्क्रॉलिंग कर सकते हैं, आपको कोई भी जो साइड है वो कहीं वेस्ट नहीं होने वाला, मतलब ऊपर का जो आपको नेटवर्क वाला टॉप का होता है वो सब हट जाता है। तो ये होता है फुल स्क्रीन स्क्रॉलिंग। अगर आपके मोबाइल पे ये नहीं मिल रहा है तो उसको ऑन करने के लिए आपको वापस जाना है थ्री डॉट्स पे, यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर अबाउट गैलरी में। अबाउट गैलरी में जाने के बाद आपको यहाँ पर जो वर्जन दिखा है आपको उस पर टैप करना है। यहाँ पर उसको आपको टैप कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर टैप कर लेंगे तो यहाँ पर जैसे बताता हूँ कैसे, तो उसके बाद आपको जाना है अबाउट गैलरी में और यहाँ पर आपको कंटिन्यू टैप करना है वर्जन पे। जैसे ही आप टैप करेंगे तो आपको यहाँ पर नीचे दिख जाएगा कि गैलरी लैब का ऑप्शन आपका इनेबल हो गया है। कैसे, सिंपली आपको यहाँ पर टैप करना है कंटिन्यू। जैसे ही टैप करेंगे नीचे आपका गैलरी लैब का एक अलग से ऑप्शन खुल जाएगा, आपको उसके अंदर जाना है। यहाँ पर आपको कहीं वो फुल स्क्रीन वाला ऑप्शन आप मिल जाएगा अगर आपके मोबाइल में बाहर नहीं मिल रहा। उसके बाद आपको करना क्या होगा, उसको इनेबल करने के बाद आपको गैलरी को बंद करना होगा। बंद करने के बाद दोबारा ऑन करेंगे तो वो फुल स्क्रीन वाला ऑप्शन आपका यहाँ पर इनेबल हो जाएगा। दोस्तों ऐसे इसको यूज़ करते हैं। उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो थैंक यू. तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है उसमें मेरी वीडियो में कुछ कमी है, मुझे डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, आप मुझसे डायरेक्टली Comment करके पूछ सकते हैं दोस्तों। हाँ, हो सकता है दोस्तों मैं थोड़ा बहुत रिप्लाई में आपको थोड़ा देर कर सकता हूँ, पर रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और हो सके दोस्तों आप मेरी वीडियो को शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल Subscribe नहीं किया है दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल Subscribe करना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो थैंक यू दोस्तों।